जनकारी लेने से पहले एक बेक्टी था अरस्तु और हिपोक्रेटस जो 34 सदी में सबसे पहले हट का बारे में जनकारी दिया था 34 सदी में जनकारी देने वाले बेक्टी का नाम क्या था अरस्तु था और हिपोक्रेटस था दो ऐसे बक्ति दो स्बसे पहले हर्ट का बारे में जनकारी दिये थे लेकिन एक बक्ति थे दसीन अफिर्खा के एक डौक्टेर थे जिस डौक्टर का नाम था Christian Bernard Christian Bernard एक ऐसे बक्ति थे जिनहोंने दसीन अफिर्खा के एक होस्पितल। तसीन अफिका के राजधानी केपडन में एक होस्पीटल ग्रेटर सुवर होस्पीटल था जिसमें सबसे पहले 3 दिसमबर 1967 को हट का ट्रांसपर किया था 3 दिसमबर 1967 को हट का ट्रांसपर करने वाले बेक्ति का नाम था कृश्चिएर बरनाड इसलिए हट के शक्रणम जाता या सबसे पहले वेक्ति वेक्ति दिसमबर कर नाम दोस्तों यह 2 वेक्ति प्रकाम किया थे तीशथी लोगों का टीम था दी फर। पहला था लूई वन्सकी और डेनाल वर्ठल दोनों के बीच में ट्रास्पर किया गया था एक तीरपन वर्ष का था लूई वर्ष का था डेफर्ड वर्णाल ये दोनों के बीच में ट्रास्पर करने के बाद अप्रेशन सक्सेज हुआ लेकिन नुमुनिया के कारण लूईस जो है क्या हो गया देथ हो गया 22 दिन बाद है बाइस या नौ दिन नौ या दस दिन बाद वो मड़ नहीं हो पाया तो सबसे पहले धसीन अभीर्कामें हुआ था क्या ट्रास्पर हाट का अभ इसके बाद भारत में अगर आप दिल्ली में है वहाँ सबसे पहले हट का ट्रास्पर करने वाल अव्यक्ति का नावधर डॉक्टर बेनु गोपाल ठीक है यह तो दोस्तों यह जो ट्रास्पर किये थे इनका कहानी था अब बात करते हैं कि यह जो हट जो है हट का वजन कितना होता है तो अगर मनुस में कहा जा है इसलिए महिला थोड़ी से घटना होता है तक आपने लगती है चुकि उसके पास वजन हट का कम होता है तुसरी बात है दस्तों कि हट का वजन हट का लंबाई की बात करते हैं कि हट कितना लंबा होता है